Hello everyone, welcome back to our channel GDC tutor. जैसा कि आपको पता है, डी फार्मेसी के जितने भी स्टूडेंट हैं, सभी स्टूडेंट को आने वाले समय में EXIT EXAM देना ही देना है और EXIT EXAM में आने वाले सभी आठों सब्जेक्ट के हर एक चैप्टर वाइज, हर एक topic wise GDC CLASSES APP पे FREE EXIT EXAM का बूस्टर टेस्ट चल रहा है और उस EXIT EXAM के बूस्टर टेस्ट में आपका हर एक सब्जेक्ट का, हर एक टॉपिक का पर्टिकुलर 30 30 50 50 क्वेश्चन का टेस्ट हो रहा है और ये क्वेश्चन ऐसे डिजाइन किए गए हैं और हर एक टॉपिक से लिए गए हैं जिससे कि आप अगर इस क्वेश्चन को देख रहे हो, इस टेस्ट को अटेम्प्ट कर रहे हो, तो आपके आने वाला जो EXIT EXAM है वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से फर्स्ट अटेम्प्ट में निकलेगा। तो उसी EXIT EXAM के बूस्टर टेस्ट में जो 10 मई को टेस्ट हुआ था, उसमें 10 मई के टेस्ट में क्या-क्या क्वेश्चन थे उसका हम कुछ क्वेश्चन का एनालिसिस देखेंगे, एज वेल एज आपको ये बताएँगे कि भैया आने वाले समय में जो भी टेस्ट आपका चल रहा है उसको कैसे देना है और उस टेस्ट को देने से क्या-क्या फायदा होगा। तो 10 मई को जो आपका टेस्ट हुआ था वो आपका फार्मास्यूटिक्स का चैप्टर नंबर 2 यानी कि पैकेजिंग मटेरियल का टेस्ट था। टोटल इस पे 30 क्वेश्चन थे, 45 मिनट का ड्यूरेशन था और इस टेस्ट में आए वाले जो भी 30 क्वेश्चन है उसका अलग से वीडियो मिल जाएगा। अभी फिलहाल इसके जो 4-5 मेन मेन क्वेश्चन है उसको डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ आपको एक जानकारी देंगे कि इस टेस्ट में जो चल रहा है ना वो कैसे आप जुड़ सकते हो। तो जुड़ने के लिए सिंपली प्ले स्टोर पे जाना, GDC CLASSES APP download कर देना। डिस्क्रिप्शन में वैसे मैं लिंक भी डाल दूँगा। GDC CLASSES APP download करना, वहाँ पे नीचे बैचेस का साइन हो, बैचेस के साइन में प्लस का साइन होगा, प्लस के साइन में स्मॉल लेटर में dpee डाल दोगे ना तो आप इस कोर्स में जुड़ जाओगे, इस बैच में जुड़ जाओगे। हर रात रात के 9 बजे से अगले दिन रात के 8 बजे तक ये टेस्ट चलता है, बराबर चलता है और इसको देते रहिए। खुद दीजिए, अपने डी फार्मेसी के सभी दोस्तों को बोलिए ये टेस्ट दें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा आपकी इफिकेसी बढ़िया हो और कह सकते हो आप EXIT EXAM की तैयारी भी करते रहे। ठीक है, तो उसको कैसे देना है क्या है उसका भी सेपरेट वीडियो बना है, डिस्क्रिप्शन वगैरह को एक बार विजिट जरूर कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं इसमें पैकेजिंग मटेरियल से किस किस प्रकार के क्वेश्चन थे, थोड़ा कुछ क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन हम देखेंगे। चलिए पहला क्या है, what is tamper evident package. जी हाँ, टेम्पर एविडेंट पैकेज का मतलब यहाँ पे क्या चीज पूछी गई है। देखो जो टेम्पर रेजिस्टेंट पैकेज होता है ना, टेम्पर रेजिस्टेंट का मतलब क्या होता है, जो छेड़छाड़ रहित, यानी कि ऐसा पैकेजिंग हो जिससे छेड़छाड़ अगर किया जाए तो पता चल जाए। जैसे क्या होता है, सिरप के बॉटल वोटल पे प्लास्टिक की रैप रहती है या सील रहता है, वो अगर खुली रहेगी तो टेम्पर एविडेंट हो, हो सकता है, या टेम्पर रेजिस्टेंट वो पैकेजिंग होती है और कोई छेड़छाड़ करेगा तो उसमें दिख जाएगा, या फिर कोई प्लास्टिक की जो सील होती है उसको तोड़ेगा तो दिक्कत समझ में आ जाएगी कि टेम्पर यानी कि उस प्रोडक्ट से छेड़छाड़ की गई है। तो ऐसा क्या है एविडेंट, टेम्पर एविडेंट का पैकेज, जिससे कौन से ऑप्शन से पता चल जाएगा कि उस चीज से छेड़छाड़ हुई है, उस फॉर्मुलेशन से छेड़छाड़ हुई है।
Indicate the evidence of opening of package. भैया टेम्पर रेजिस्टेंट का मतलब यह है कि अगर आपने उसको छेड़छाड़ की, उसको ओपनिंग की, उसको खोला आपने, तो एविडेंट मिल जाएगा, या कह सकते हो उसका पता लग जाएगा कि क्या है, इससे छेड़छाड़ हुई है। ओपन पैकेज हुआ या फिर अनसील पैकेज हुआ या फिर एनवेलप या पाउच। तो भैया इंडिकेट करता है जो टेम्पर एविडेंट पैकेज होता है, ये इंडिकेट करता है कि पैकेज से छेड़छाड़ हुई है कि नहीं, या फिर पैकेज खुला है कि नहीं, इस चीज से एविडेंट मिलता है किसका, टेम्पर एविडेंट पैकेज का। तो ऑप्शन यहाँ पे क्या राइट होगा डियर, ए होगा, यानी कि जो आपका कह सकते हो पैकेजिंग है वो खुला है। देख सकते हो ना, कुछ इस प्रकार से बॉटल के सील पे या बॉटल पे ये टेम स्टिकर लगा होता है, या अगर ये निकला रहेगा ना तो पता हो जाएगा कि भैया ये छेड़छाड़ की गई है, इस प्रकार से डिजाइन ही किया गया है कि कोई टेम्परिंग या ओपनिंग ना कर सके, इसको खोल ना सके। तो यही आपका टेम्पर एविडेंट पैकेज हो गया। ठीक है, पैकेजिंग से क्वेश्चन बहुत बनते हैं, इसको देख करके जाना। उसके बाद यहाँ पे पूछा गया है the temperature condition for storage of drug product under cold temperature is given है। जी हाँ, कोई भी ड्रग प्रोडक्ट को कोल्ड टेम्परेचर के अंतर्गत रखोगे, जी हाँ, किसके अंदर, कोल्ड टेम्परेचर में रखोगे तो उसका टेम्परेचर रेंज कितना होगा। तो यहाँ पे आपका देख सकते हो बिटवीन 8 डिग्री से 25 डिग्री सेल्सियस या बिलो 50 डिग्री सेल्सियस, ये तो रूम टेम्परेचर हो गया, या फिर 0 डिग्री सेल्सियस, या फिर आपका 2 से 8 हो गया। तो यहाँ पे क्या बात की जा रही, कोल्ड, एक होता है कूल, एक होता है फ्रीजर कंडीशन, एक होता है कोल्ड होता है, है ना। तो कोल्ड पूछा है तो 2 से 8 डिग्री सेल्सियस के बीच में जो पैकेजिंग होगा या कह सकते हो जो आपका यहाँ पे स्टोरेज होगा ना ड्रग का, वो कोल्ड टेम्परेचर, कोल्ड कंडीशन बोला जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे क्या है, कोल्ड स्टोरेज या फिर अंडर रेफ्रिजरेशन बोला जाए, यूजुअली दो सौ आठ डिग्री, दो से आठ डिग्री सेल्सियस होगा। कूल टेम्परेचर की बात कर लें तो बिटवीन 8 से 25 डिग्री सेल्सियस, रूम टेम्परेचर 20 से 25 हो गया, और वार्म टेम्परेचर 30 से 40 डिग्री हो गया। फ्रीजर की बात कर लें माइनस पाँच से माइनस बीस डिग्री सेल्सियस। तो ये अलग अलग स्टोरेज कंडीशन है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं और आप इन क्वेश्चन को कर सकते हो, देख सकते हो। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन क्या होने वाला है, stretch films are majorly use to wrap. जी हाँ, जो स्ट्रेच फिल्म होती है ना, प्लास्टिक की फिल्म होती है जो बॉक्सेस वगैरह पे लपेटी जाती है, उसको सील की जाती है, तो वो किस पैकेजिंग के लिए होती है, टर्सरी पैकेजिंग के लिए होगी, प्राइमरी पैकेजिंग के लिए होगी, या फिर सेकेंडरी पैकेजिंग, या फिर यूनिटरी पैकेजिंग। तो भैया जो स्ट्रेच फिल्म होती है ना, प्राइमरी के में क्या होता है, डायरेक्ट कांटेक्ट में हुआ तो वहां पे नहीं हुई, ये सिंपली फिल्म वगैरह रैप की जाती है बॉक्सेस वगैरह पे, कार्टन वगैरह पे, तो ये सिंपली आपका कह सकते हो सेकेंडरी पैकेजिंग के अंतर्गत आती है। तो स्ट्रेच फिल्म किस प्रकार का दिखता है, कुछ इस प्रकार का ये पॉलीथीन रहती है ना, इसका बंडल रहता है, इसको रोल किया जाता है, यानी कि सिक्योर करता है बंडल, ये उसको सिक्योर करके प्रोटेक्ट करने का काम करता है। और पैकेजिंग का ये पार्ट हुआ, रैप होता है अराउंड सेकेंडरी पैकेजिंग, तो ये आपका कह सकते हो सेकेंडरी पैकेजिंग के अराउंड इसे रैप करते हैं। ठीक है, तो ये स्ट्रेच फिल्म हो गया। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या दिया है, air tight sealed container are used for. जी हाँ, एयर टाइट सील्ड कंटेनर, भैया उसमें एयर का परमिएशन न होने पाए, यानी कि थोड़ा सा भी ऑक्सीजन मॉइस्चर वगैरह न जाने पाए, एयर न जाने पाए, वो किसके लिए यूज किया जाता है? टैबलेट के प्रिपरेशन के लिए, इंजेक्टेबल के प्रिपरेशन के लिए, कैप्सूल के प्रिपरेशन के लिए, या फिर लिक्विड प्रिपरेशन के लिए। ठीक है, किसकी बात हो रही है? Air tight container. Air tight container किसके लिए यूज किया जाता है डियर? सिंपली इंजेक्टेबल्स के लिए। जी हाँ, इंजेक्टेबल जो भी इंजेक्शन वगैरह होते हैं उनको सील करने के लिए air tight container mainly use किया जाता है, ताकि एयर या मॉइस्चर वगैरह न जाने पाए। आपका एम्पुल वगैरह की बात कर ले या अलग अलग जो वायल्स होते हैं उसमें बात कर ली जाए। पूछा गया है which type of glass is use for the packaging of ointment and ear drop. जी हाँ, ऑइंटमेंट रखना है, ईयर ड्रॉप रखना है, तो कौन सा टाइप का ग्लास? टाइप चार टाइप के ग्लास थे, type one, type two, type three, type four. Highly resistant borosilicate glass, treated soda lime glass, soda lime glass और general purpose soda lime glass. ठीक है, जिसे हम नॉन पेरेंट्रल भी बोलते हैं। तो ऑइंटमेंट आई ड्रॉप क्या है, एक तरीके से नॉन पेरेंट्रल होगा ना, तो ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, टाइप फोर। नॉन पेरेंट्रल की बात की जाए तो यहाँ पे ऑइंटमेंट ईयर ड्रॉप के लिए नॉन पेरेंट्रल होता है। देख लो, अलग अलग प्रकार का ग्लास होता है, उससे क्वेश्चन टाइप वन टू थ्री और फोर नॉन पेरेंटल बोला जाता है। इसे हम हाईली रेजिस्टेंट बोरोसिलिकेट ग्लास बोलते हैं, इसे हम ट्रीटेड सोडा लाइम ग्लास बोलते हैं, इसे हम सोडा लाइम ग्लास बोलते हैं और इसे general purpose soda lime glass बोलते हैं। और टेस्ट से भी क्वेश्चन पूछता है, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सेकंड वाले में वाटर टाइट टेस्ट होगा, बाकी इन तीनों में पाउडर ग्लास टेस्ट होता है। साइजेस की बात कर ले तो ये सभी साइजेस में होगा, या हंड्रेड एम एल या उससे कम या ओवर हंड्रेड एम एल, ये भी सभी साइजेस में, ये भी सभी साइजेस में। और कितना उसका कह सकते हो कितना M L of H two S O four की नॉर्मेलिटी से उसे टेस्ट लिमिट की जा सकती है। जनरल यूज की बात कर ले तो capsule, oral solution, ointment, suspension, gel, external liquid के लिए ये टाइप फोर या फिर non parenteral glass simply use किया जाता है। सो, ये थे टोटल पांच क्वेश्चन। सभी क्वेश्चन आपके कह सकते हो इसी प्रकार के बने थे, टोटल तीस क्वेश्चन बना था। इन सभी क्वेश्चन को देखने के लिए सिंपली आपको GDC CLASSES APP पे जाना है। उन GDC CLASSES APP पे जाके आपका जो बैचेस का साइन है, प्लस का साइन है, dpee स्मॉल लेटर में इसको डाल देना, इस कोर्स में जुड़ जाओगे। आगे के जो भी टेस्ट है उसको देते रहिए और इस टेस्ट को देने के साथ साथ कैसे देना है अब उसको जानने के लिए यहाँ पे मैं वीडियो का लिंक वगैरह भी लगा दूंगा, डिस्क्रिप्शन को विजिट कीजिएगा, सारे डाउट क्लियर कीजिएगा। सभी दोस्तों को बोलिए इस बूस्टर टेस्ट को जरूर दें, ताकि टोटली ये फ्री टेस्ट है, कोई पैसा नहीं लग रहा है, आपकी तैयारी भी अच्छी हो सके और आपका प्रिपरेशन यहाँ पे बूस्टअप हो सके। सो, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, टेस्ट को देते रहिए। Thank you so much, all the very best, have a good day.